Welcome to class number twenty. बचा हुआ अपने जो पार्ट ऑफ स्पीच है उसमें कंजंक्शन और प्रीपोजिशन, तो इनके जो लगभग पच्चीस एक रूल है कुल मिला के इंपॉर्टेंट जो है उनको देखना शुरू करते हैं। रूल नंबर वन, इसको पिछली क्लास में भी डिस्कस किया था, नो सूनर के साथ कंजंक्शन जो आता है वो then होता है और हमें इन्वर्जन फॉलो कराना होता है। पहले एग्जाम्पल में देखा था नो सूनर she reach, तो यहाँ पे इन्वर्जन फॉलो नहीं हो रहा इसलिए ये वाला गलत है। फिर नो सूनर के साथ did she, inversion तो फॉलो हुआ लेकिन then की जगह वेन आ गया, तो ये भी गलत हो गया। तो करेक्ट सेंटेंस यहाँ पे बनेगा नो सूनर did she, तो इन्वर्जन फॉलो करा दिया, कंजंक्शन then यहाँ पे आ गया, ये वाला करेक्ट है। इसके अलावा जो दो और इसके इस, ऐसे ही जो शब्द होते हैं वो है हार्डली और स्कार्सली। इन्वर्जन यहाँ पर भी फॉलो कराना होता है, then की जगह यहाँ पे आ जाता है वेन. तो hardly Sheetal had reach the station when the train arrived, या फिर हार्डली हैड शीतल, तो दोनों में से कौन सा सही होगा? <coughs> हार्डली के साथ व्हेन तो व्हेन तो दोनों में आ रहा है, इन्वर्जन फॉलो इस वाले में नहीं हो रहा, तो इसलिए पहला वाला गलत है, दूसरा वाला यहाँ पे सही हो जाएगा। Rule number three, generally when verbs are placed after preposition, preposition के बाद जब भी ज़्यादातर केसेस में वर्ब प्लेस किए जाते हैं तो वो जेरंड फॉर्म या आईएनजी फॉर्म में उनको प्लेस किया जाता है। एग्जाम्पल देखें, I do not believe in wasting time, तो इनके बाद यहाँ पे वेस्ट नहीं लिखा, वेस्टिंग आईएनजी फॉर्म आया। फिर Mohit insisted on going to Mumbai, insisted on, on के बाद यहाँ पे गो का ING form, going to Mumbai, तो ये भी करेक्ट है यहाँ पे। PV Sindhu was confident of winning the tournament, तो ऑफ के बाद यहाँ पे विनिंग द टूर्नामेंट. SSC में जब I think 2020 का पेपर जब सॉल्व कर रहे थे तो इस पर बेस एक क्वेश्चन था उसमें एरर डिटेक्शन में, प्रीपोजिशन के बाद आईएनजी का फॉर्म उसमें नहीं दिया हुआ था। फोर्थ वाला, following phrases end in to, ना कुछ अपने को अब शब्द याद रखने पड़ेंगे, जैसे use to, accustom to, averse to, addicted to, look forward to, in addition to, इन सब के बाद हमें आईएनजी फॉर्म लगाना होगा वर्ब का। एग्जाम्पल देखें इसमें, I am looking forward to meet her, या फिर I am looking forward to meeting her. तो ये कुछ स्पेशल ग्रुप ऑफ वर्ड्स कह देंगे जिसके बाद हमें आईएनजी फॉर्म यहाँ पे यूज करना होता है। अगेन इस वाले पार्ट से भी सीजीएल में पिछले साल सवाल पूछा हुआ है। तो looking forward to meet her, यहाँ पे लुकिंग फॉरवर्ड टू के बाद आईएनजी फॉर्म आना चाहिए जो कि यहाँ पे नहीं आ रहा है, इसलिए ये गलत है, ये वाला सही है। फिर next, he is addicted to smoke, मतलब सिगरेट पीने का वो आदी है, तो he is addicted to smoking, smoking ING form यहाँ पे लगेगा इसमें। अगेन ये वाला करेक्ट होगा, ये वाला गलत है। Next, I am use to, तो यूज टू ऊपर वाली लिस्ट में था, इसके बाद आईएनजी फॉर्म आना चाहिए, तो वेक यहाँ पे गलत है, करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे waking. I am use to waking up early morning. ये कुछ स्पेशल ग्रुप ऑफ वर्ड्स हैं, अब आ, सवाल लगभग दिख ही जाते हैं SSC के किसी न किसी एग्जाम में इन पे, तो कुछ याद करने वाली चीज़ें ये हो जाती हैं।
Rule number five, since, because and as, ये तीन यहाँ पे शब्द हैं, are not followed by so, therefore, that's why. इसके बाद हमें इसका प्रयोग नहीं करना पड़ता, वो सुपरफ्लुअस हो जाते हैं, क्योंकि जैसे ये एक एग्जाम्पल से लिया हुआ है, since she was unwell so she did not go there. तो कहना ये चाह रहे हैं कि चूंकि वो बीमार थी इसलिए वो वहां पे नहीं गई थी। अब यहाँ पे जो कि आपने सिंस ऑलरेडी जोड़ दिया है तो उसका मतलब ये होता है कि चूंकि वो बीमार थी इसलिए वो वहां पे नहीं गई थी। तो यहाँ पे सो की यहाँ पे जरूरत खत्म हो जाती है। एरर यहाँ पे लगाते हैं बी वाले पार्ट में इसकी वजह से, सिंस आए, because आए, एज आए, तो वो अपने आप में बता देता है कि अब कुछ कारण आने वाला है, तो इसलिए फिर हमें उसके साथ सो, देयरफॉर, that's why ऐसा कुछ लगाने की जरूरत नहीं होती, ये इसको सुपरफ्लुअस बना देता है। Rule number six, when an infinitive qualifies a noun the preposition is placed after infinitive. अब ये अजीब से बहुत भारी भारी शब्द हो जाते हैं, इससे अच्छा इसको एग्जांपल से देखो। Shivangi gave me a pen to write, Shivangi ने मुझे पेन दिया लिखने के लिए। दूसरा example, Shivangi gave me a pen to write with. तो जब भी इस तरह के स्ट्रक्चर बने कि कुछ पेन था और उसका साथ में पर्पस उसका लिखा हो, to write, to read, to scan, ऐसा कुछ भी करके, तो लिखने के लिए क्या दिया, पेन दिया। फिर यहाँ पे रहने के लिए क्या है, प्लेस है, जगह रहने के लिए। तो हमेशा इस तरह के स्ट्रक्चर में हमें आगे <coughs> प्रीपोजिशन लगाना पड़ता है इस इन्फिनेटिव के आगे। Shivangi gave me a pen to write, इतना पार्ट जो है सही नहीं माना जाएगा, हमें विथ के आगे प्रीपोजिशन अप्रोप्रिएट लगाना पड़ेगा। तो Shivangi gave me a pen to write with, अब ये सही हो गया। उसी तरह से it is not a safe place to live, तो ये टू लिव जो है इस प्लेस को क्वालिफाई कर रहा है, तो इसलिए इसके आगे करेक्ट प्रीपोजिशन यहाँ पे हमें ऐड करना पड़ेगा। It is not a safe place to live in, अब ये करेक्ट होगा। तो थोड़ा सा ये ट्रिकी माना जाएगा, लेकिन यहाँ पे इस पार्ट में आपको इन्फिनिटिव दिखेगा, टू राइट, टू रीड, इस तरह का कुछ ना कुछ, जैसे यहाँ पे टू लिव, और उसके पहले ये किसी चीज़ को क्वालिफाई कर रहा होगा, किसी नाउन को। टू राइट, टू राइट यहाँ पे पेन को कर रहा है, टू लिव यहाँ पे प्लेस को कर रहा है, कुछ इस तरह का। तो ये स्ट्रक्चर बस रहेगा, आखिरी में इन्फिनिटिव से एंड होता हुआ दिखे तो एक बार थोड़ा सा रुक के देखना कि क्या इसके आगे प्रीपोजिशन कोई लगाने की जरूरत है या नहीं। Rule number seven, when two words या adjectives require different prepositions, appropriate preposition should be used with both the words. कई बार क्या होता है कि हम लोग लिखने के दौरान कुछ प्रीपोजिशंस को खा जाते हैं, तो वो इस तरह से फिर एरर यहाँ पे बनता है। जैसे her dress is different and cheaper than mine, तो यहाँ पे कहना ये चाह रहे हैं कि उसकी जो ड्रेस है वो मुझसे अलग सी है और मुझसे सस्ती है। तो यहाँ पे एंड से यहाँ पे आप इसको कनेक्ट कर रहे हो, तो यहाँ पे डिफरेंट और चीपर देन कंपेयर आपने करा है यहाँ पे चीपर देन, लेकिन डिफरेंट को यहाँ पे एज it is just लटकाया हुआ है, इस वजह से यहाँ पे एरर इसको माना जाता है। करेक्ट तरीके से कैसे लिखेंगे, her dress is different from, अलग है, एंड चीपर देन माइन, मेरी ड्रेस से उसकी ड्रेस जो है वो अलग है और सस्ती है। डिफरेंट के साथ भी प्रीपोजिशन डालना पड़ेगा, चीपर के साथ भी अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन डालना पड़ेगा। अब ये सेंटेंस हो जाएगा करेक्ट।
Rule number 8, a preposition is usually placed before its object, but when it is placed, uh, object of बहुत टिपिकल सा हो गया, सो सिंपल सा देखो, this is the restaurant of that she always talks. कुछ रूल नहीं पता है तो भी देख के ये तो बता सकते हैं कि भैया इसमें एरर है, अजीब सा सेंटेंस लग रहा है पढ़ने पे। This is the sentence of that she always talks. Sense ये जा रहा है या सेंस जो आना चाहिए कि ये वही रेस्टोरेंट है जिसके बारे में वो बताती है या जिसके बारे में उसने बताया था। तो इसको लिखने का करेक्ट तरीका क्या होगा? This is the restaurant that, ये दैट किसको बता रहा है? रेस्टोरेंट को। She always talks of, जिसके बारे में वो बताती है, जिसके बारे में वो बार बार बताती है। इस वजह से ये वाला स्ट्रक्चर जो है ये सही मानेंगे, ये वाला गलत। इसको तो पढ़ने में ही कंफ्यूजिंग सा अजीब सा लग रहा है। This is the restaurant that she always talks of, जिसके बारे में वो हमेशा बात करती है। Rule number 9, came come across means to meet suddenly और by chance. Hence suddenly, by chance, इसके साथ कम अक्रॉस के साथ लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, वो उसको सुपरफ्लुअस बना देता है। एग्जाम्पल देखें, when I was going to the market I suddenly came across my childhood friend. जब मैं मार्केट गया था तो सडनली मुझे अपना एक पुराना दोस्त वहां पे मिल गया। तो सडनली भी लगा दिया यहाँ पे, केम अक्रॉस भी यहाँ पे लगा दिया, इस वजह से ये हो गया सुपरफ्लुअस। केम अक्रॉस का अपना मतलब है कि एकदम से अनएक्सपेक्टेड तरीके से, तो ये दोनों साथ में प्रयोग नहीं करेंगे, सडनली यहां से हम लोग रिमूव करेंगे। Rule number 10, enter. Enter word से जुड़ी कुछ चीजें। Enter without the preposition into is used to enter physical spaces. कि आप किसी रूम में आप एंटर कर रहे हो, ऐसा कोई भी फिजिकल स्पेस जब होगी तो वहां पे हमें इनटू लिखने की जरूरत नहीं होती है, अदरवाइज लिखने की जरूरत पड़ेगी। जैसे Suraj entered into the classroom या फिर सूरज एंटर्ड द क्लासरूम, तो सूरज क्लासरूम में गया, उसमें घुसा, तो क्लासरूम अपने आप में एक फिजिकल स्पेस है, इसलिए यहाँ पे इनटू की रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ पे सिंपल सा लिखेंगे सूरज एंटर्ड द क्लासरूम, बस खत्म। दूसरा example, we regret entering a financial agreement with them. अब यहाँ पे एक फाइनेंशियल एग्रीमेंट में उतरने की बात हो रही है। अब एग्रीमेंट तो कोई फिजिकल स्पेस है नहीं, इसलिए यहाँ पे हमें इनटू का प्रयोग करना पड़ेगा। इसलिए पहला वाला जो पार्ट है ये सही नहीं है। दूसरा part, we regret entering into a financial agreement, अब ये करेक्ट हो जाएगा। Rule number 11, verbs of communication, जैसे कि advise, tell, inform, ask, beg, command, order, urge, इस तरह के जो इनको कहेंगे verb of communication. Don't take preposition to before the direct object. इनके साथ, इनके बाद हमें टू की टू लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे example, I inform to the police of the accident, या फिर I inform the police of the accident. मैंने पुलिस को एक्सीडेंट के बारे में, इंसिडेंट के बारे में पूरी जानकारी दे दी। इन्फॉर्म्ड वर्ब ऑफ कम्युनिकेशन है, इसलिए इसके आगे टू लगाने की जरूरत नहीं है।
I inform the police, इतना स्टेटमेंट यहाँ पे सही है विदाउट टू। फिर he encourage me to start that business, he he encouraged to me to start that business. Again encouraged, इसके बाद टू लगाने की यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है, पढ़ने में भी अजीब सा हो गया वो तो करेक्ट होगा ही एनकरेज्ड मी, खत्म, टू की जरूरत नहीं है यहाँ पे, टू स्टार्ट दैट बिजनेस, अब ये करेक्ट है। तो ये कुछ वर्ब ऑफ कम्युनिकेशन है, इनके बाद हमें टू नहीं लगाना होता। Rule number 12, mode of transportation takes preposition by when it comes with go, come, arrive. Example देखें, Sohan is going in car, तो कहना ही चाह रहे हैं कि सोहन जो है वो कार के माध्यम से या कार से जा रहा है, तो लिखने का जो सही तरीका होता है वो होगा Sohan is going by car. ये वाला गलत है, सही होगा मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, गो कम अराइव इस तरह का वर्ड आए तो वहां पे बाय का हम लोग यूज करेंगे, ना कि इन वगैरह का। Rule number 13, if two verbs या adjectives take two different preposition we must mention both the preposition. ऐसे ही रिलेटेड एक ऊपर भी था, he is conscious and engaged in his work, तो अपने काम में बहुत कॉन्शियसली वो कर रहा है उसको और पूरी लगन के साथ वो उसमें लगा हुआ, तो एंगेज्ड इन तो यहाँ पे आ रहा है, he is conscious in his work या फिर कॉन्शियस के साथ कुछ और हमें यहाँ लगाना पड़ेगा ना, एंगेज के साथ तो आ गया, कॉन्शियस जो है यहाँ पे अपने आप में लटका हुआ है, कुछ इसके साथ प्रीपोजिशन नहीं है, इसलिए इसको सही नहीं मानेंगे। बेटर स्टेटमेंट होगा he is conscious of and engaged in his work, अब ये हो जाएगा करेक्ट। तो हर एक वर्ब के साथ उसका एसोसिएटेड अप्रोप्रिएट जो प्रीपोजिशन होगा हमें उसके साथ हमेशा लगाना पड़ेगा।